Hello friends, this is Chetan. Recently China ने South China Sea में जो floating barriers लगाए थे, उन floating barriers को फिलीपींस ने अपने स्पेशल ऑपरेशन के जरिए डिसमेंटल कर दिए, यानी उन्हें नष्ट कर दिए, खत्म कर दिए। और ऐसा माना जा रहा है कि फिलीपींस का ये कदम South China Sea वाले रीजन में फिलीपींस और चाइना के बीच एक नए युद्ध को जन्म दे सकता है। नाउ समझेंगे क्या है पूरी न्यूज़, फिलीपींस ने ऐसा क्यों किया, और साथ में ये भी समझने का प्रयास करेंगे कि इस रीजन में यानी South China Sea वाले रीजन में क्या जियोपॉलिटिकल सिग्निफिकेंस है, स्पेशली इंडिया के नज़रिए से। सबसे पहले आप इसकी लोकेशन देखिए, ये रहा South China Sea, ये रहा चाइना और ये है फिलीपींस। जिस जगह चाइना ने floating barriers लगाए थे वो है स्कारबोरो शोल आइलैंड। एक्चुअली हुआ ये कि चाइना ने इस South China Sea वाले रीजन में, जिसे हम स्कारबोरो शोल आइलैंड कहते हैं, वहां पर floating barriers लगा दिए थे। और चाइना की इस हरकत से नाराज होकर फिलीपींस ने ये आरोप लगाया था कि इससे उसके फिशरमैन की South China Sea में एंट्री बंद हो गई। इसी के साथ फिलीपींस ने ये भी कहा कि चाइना की इस हरकत ने नेविगेशन सिस्टम को बाधित करने का प्रयास किया, जो कि अंतर्राष्ट्रीय कानून का स्पष्ट उल्लंघन है। फ्रेंड्स, बात यह है कि स्कारबोरो शोल आइलैंड फिलीपींस और चाइना के बीच एक विवादित क्षेत्र है, यानी डिस्प्यूट एरिया है। फिलीपींस इसे अपना एक अभिन्न अंग बताता है। वो ये कहता है कि शोल फिलीपींस के 200 नॉटिकल मील एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के भीतर है, जैसा कि अंतर्राष्ट्रीय समुद्री कानून द्वारा परिभाषित किया गया है। और हेग में जो इंटरनेशनल कोर्ट है उसने भी इस फैसले की पुष्टि की थी। लेकिन चाइना इस क्षेत्र को अपने हिस्से के रूप में दावा करता है और इस शोल आइलैंड को चाइना हुआंगयान आइलैंड के रूप में देखता है। 2012 में चाइना ने फिलीपींस के इस शोल आइलैंड पर कब्जा कर लिया था, लेकिन बातचीत के जरिए फिर से इस मुद्दे को सुलझा लिया गया था। लेकिन सवाल ये उठता है कि आखिर चाइना ने ऐसा किया क्यों? फ्रेंड्स, चाइना की ये हरकत अपनी विस्तारवादी नीतियों का एक एग्जाम्पल है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि चाइना दक्षिण चीन सागर पर अपना दावा ठोकता रहता है और ये कहता है कि ये पूरा इलाका उसका है। वहीं उसके पड़ोसी देश चीन के इस दावे का खंडन करते हैं, जिसमें ताइवान, मलेशिया, फिलीपींस, ब्रुनोई और वियतनाम जैसे देश South China Sea पर अपना दावा करते हैं। चाइना ने South China Sea पर कंट्रोल करने से पहले यहाँ एक पोर्ट बनाया, फिर उसके बाद चाइना ने यहाँ पर आर्टिफिशियल आइलैंड बनाया और जब विवाद बढ़ा तो चाइना ने यह दावा किया कि South China Sea से उसका 200 साल पुराना ताल्लुक है। और फ्रेंड्स, यही कारण है कि चाइना इस वाले रीजन में किसी को नहीं आने देता। कभी वहां इन देशों के एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन वाले इलाके में अपनी वॉरशिप भेजता रहता है, तो कभी इस तरह के floating barrier लगा देता है ताकि इन देशों को डराया जा सके। और इसके पीछे की सबसे बड़ी वजह है यहाँ की जियोपॉलिटिक्स।
Situation. Friends, South China Sea वाला ये इलाका तेल और प्राकृतिक गैस भंडार से समृद्ध है और यहाँ एरिया पूरी दुनिया की मेरीन बायोडाइवर्सिटी के वन थर्ड पार्ट के लिए अकाउंटेबल है। और इसी के लिए चाइना का ये मानना है कि अपनी ग्रोइंग इकोनॉमी और मलक्का स्ट्रेट के माध्यम से जो ट्रेड होता है उसको सिक्योर करने के लिए इस वाले रीजन में उसे अपना अड्डा बनाने की ज़रूरत है। वही ASEAN country Vietnam, Philippines, Brunei जैसे देश इस क्षेत्र में अपने संप्रभुता के दावे करते हैं। इस एरिया में अमेरिका भी पीछे नहीं है। अमेरिका आक्रामक रूप से चीन के प्रभुत्व को हमेशा चुनौती देता रहा है। वहीं भारत के नज़रिए से देखें तो आप सभी जानते होंगे कि भारत इन दिनों पैसिफिक वाले रीजन में अपनी प्रेजेंस को बढ़ा रहा है। वहाँ इंडो पैसिफिक रीजन में एक महत्वपूर्ण खिलाड़ी बनकर उभरा है और भारत का ये मानना है कि South China Sea के जरिए वहाँ फ्रीडम ऑफ नेविगेशन के प्रिंसिपल को गढ़ना चाहता है। और जैसा कि आपको पता है कि भारत के ट्रेड का एक बड़ा हिस्सा मलक्का स्ट्रेट के जरिए होता है, ऐसे में ये रीजन भारत के लिए एक अहम बन जाता है। लेकिन फिलीपींस ने जो इन floating barriers को तोड़ा है उसके बाद ये माना जा रहा है कि South China Sea वाले रीजन में चीन और फिलीपींस के बीच रिश्ते और खराब हो सकते हैं, चाइना और भी आक्रामक हो सकता है और वहीं अमेरिका और चीन के बीच और भी टकराव की संभावनाएं बन सकती है। बट मैं ये कहूँगा कि फिलीपींस ने जो किया है ना, उससे चाइना की इमेज को जरूर झटका लगेगा और उसने ये सही भी किया, क्योंकि अगर चाइना की इन हरकतों को टाइम से नहीं रोका जाता तो चाइना इस वाले रीजन में अपनी प्रेजेंस को और बढ़ाता चला जाएगा। बट देखना दिलचस्प होगा कि चाइना इस पर आगे क्या एक्शन लेता है। सो आज के लिए इतना ही, thank you.